हाय एवरीवन, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपकी सेंसिटिव एक्ने प्रोन स्किन है तो आपके ब्राइडल मेकअप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ये न्यूट्रोजीना की क्रीम ली है और बहुत ही अच्छी क्रीम है ये। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो काफ़ी अच्छी रहती है। तो इसको मैं इस तरह से पूरे फेस पर लगा दूँगी। और जैसे कि आप देख रहे हैं कुछ भी एक्ने वगैरह हैं वहाँ पर आपको बहुत ज़ोर से ऐसे रगड़ के क्रीम नहीं लगानी है, बहुत लाइट हैंड से आपको मसाज करना है। इसके बाद हम सबसे पहले आईब्रो बना लेते हैं और यहाँ पर मैंने ये आईब्रो जेल लिया है जो कि बेनिफिट का है और ये ब्रश भी इसके साथ में ही आता है। तो यहाँ पर हम इस तरह से आईब्रो फिल कर लेंगे। अब ये मैंने लिया है कंसीलर और लोरियल का कंसीलर है ये और काफ़ी अच्छा फुल कवरेज कंसीलर है। इसको मैं फ्लैट ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ। तो हमें आईब्रो के नीचे इस तरह से थोड़े अमाउंट में ही लेना है, बहुत ज़रूरत से ज़्यादा कंसीलर हमको नहीं लेना कि वो आईब्रो के अंदर जाए और मेसी हो जाए। तो ये हमें इस तरह से लगाना है। इसके बाद बाकी जो बचा हुआ है इसको हम यहाँ पर लगा देंगे आईलिड के ऊपर और इसको मैं यहाँ ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से यहाँ मैं ब्लेंड कर दे रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ इसको ब्रश की हेल्प से भी कर सकते हैं। तो यहाँ मैं इसको इस तरह से, जिससे कि बिल्कुल इवन आउट हो जाए, और हल्का सा इस पर मैं लूज़ पाउडर लगा रही हूँ जिससे कि सेट हो जाए। अब ये शेड लिया है मैंने और ये हुडा ब्यूटी का पैलेट है। तो सबसे पहले मैं इसको लगाऊंगी और ये मैंने यहाँ पर ब्लेंडिंग ब्रश लिया है जो कि लेको का है। इसकी हेल्प से हम ये कलर लेकर और इसको ब्लेंड करते जाएंगे। तो थोड़ा-थोड़ा लेकर और ब्लेंड करेंगे। अब इसके बाद मैंने इसी पैलेट में से ब्राउन शेड लिया है और इसको भी मैं आउटर थर्ड से लेते हुए अंदर तक लेकर जाऊंगी, इनर थर्ड <laughs> इनर थर्ड तक। और इसके बाद हम यहाँ पर इसको ब्लेंड कर देंगे इन दोनों ही शेड्स को। बाद में मैंने ये ब्लैक कलर लिया है जो कि जेकलिन हिल पैलेट का है और इसको मैंने आउटर थर्ड में ही रखा है। और क्रीज़ में भी हम बहुत ज़्यादा इसको अंदर लेते हुए नहीं जाएंगे, बेसिकली इसको हमें बाहर की तरफ ही फोकस करना है। अब दोबारा यही मैंने कंसीलर लिया है और हम यहाँ पे एक हाफ कट क्रीज़ बनाएंगे और इस तरह से यहाँ पर हम हाफ कट क्रीज़ बना लेंगे। ये जो ब्रश है ये मैंने मॉर्फी का यूज़ किया है और हल्का सा इसको सेट कर देंगे यहाँ पर। अब ये शेड लिया है मैंने, ये भी हुडा ब्यूटी का पैलेट है। तो इसमें ये जो गोल्डन वाला शेड आप देख रहे हैं ये मैंने यूज़ किया है। तो इसको लेकर जो हमने कट क्रीज़ बनाई है वहाँ पर हम इसको लगा देंगे।
बाकी मैं इसको ऐसे फिंगर से ही कर दिया क्योंकि बहुत ही शिमरी है। और यहाँ पर अब मैंने ग्लिटर प्राइमर लिया है निक्स का और ग्लिटर भी निक्स का ही है। तो ये जहाँ पे भी गोल्डन हमने लगाया है, इसको हम लगा देंगे यहाँ पर। तो ये हम लगा देंगे यहाँ पर इस तरह से। तो एक बहुत ही सुंदर हमारा कट क्रीज़ हो जाएगा गोल्डन और ब्लैक। और अब ये जेल लाइनर मैंने लिया है जो कि कीको मिलानो का है। तो इसको मैं लगा के और एक प्रॉपर विंग्ड लाइनर मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो इस तरह से हम यहाँ पे एक विंग्ड लाइनर बना देंगे। और आप मुझको इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मेरा आईडी है Parul Saxena P double A R U L S A X C N A तो ज़रूर आप वहाँ मुझको फॉलो कीजिएगा। और ये जैसे कि आपने देखा, मैंने प्राइमर लिया है जो कि बेनिफिट का है और ये मैंने हाइड्रेटिंग प्राइमर लिया है। तो एक्ने वगैरह अगर हैं तो अच्छा रहेगा ये इसको लगाने के लिए। बहुत हमें ड्राई या मैट ऐसे नहीं लेना है जो भी कोई प्राइमर है। तो इसको हम यहाँ पे लगा देंगे पूरे फेस पर। तो एक अच्छा हमारा बेस होने में ये हेल्प करेगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे ऑरेंज कलर करेक्टर लिया है जो कि ये एले गर्ल का है। तो जहाँ जहाँ पे भी आप देख रहे हैं हल्का कुछ अगर ब्राउन स्पॉट्स वगैरह हैं या कुछ एक्ने हैं, वो इसको कवर करने के लिए अच्छा रहेगा। यहाँ डार्क सर्कल में भी ये बहुत हेल्पफुल रहता है ऑरेंज करेक्टर। तो इसको मैं इस तरह से लगा के और हल्का सा मैं इसको ब्लेंड कर दूँगी। और इसके ऊपर आपको कभी भी डायरेक्टली फाउंडेशन नहीं लगाना है, क्योंकि ये अंदर से फिर पता चल सकता है। इसको हमें प्रॉपरली कवर करना बहुत ज़रूरी है। तो ये मैंने बेनिफिट का लिया है कंसीलर और ये फुल कवरेज कंसीलर है और बहुत अच्छे से आपका ये जो करेक्टर है वो कवर होना चाहिए, नहीं तो फाउंडेशन के अंदर से दिख भी सकता है अगर आपने <laughs> डायरेक्टली लगा दिया। तो सबसे पहले आप इसको इस तरह से लॉक कर दीजिए बेसिकली, और इसके ऊपर भी जो मैं फाउंडेशन लगाऊंगी वो मैं फुल कवरेज ही लूँगी। बिल्कुल भी शीयर या मीडियम कवरेज आपका फाउंडेशन नहीं होना चाहिए। तो वो अच्छे से फिर आपके कुछ भी ब्लेमिशेस हैं या कुछ इस तरह से एक्ने हैं या अगर स्पॉट्स ही हैं एक्ने वगैरह की वजह से, तो वो भी आपके बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगे। तो ये दोनों मैंने लिए हैं फाउंडेशन यहाँ पे, एक ये रूड और ये हुडा, दोनों को मिक्स करके यहाँ मैंने लगाया है। तो इस तरह से मैं यहाँ पर इसको लगा दे रही हूँ।
और हल्के से मैं इसको, जैसे आप देख रहे हैं, मैं बफ़ कर रही हूँ स्किन में, बिल्कुल आपको रगड़ना नहीं है किसी भी तरह से। जहाँ पर स्पेशली आपने ये लगाया हुआ है करेक्टर तो आप उसको बफ़ कर दीजिए। बाद में आप इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से आप इसको कर लीजिए। स्किन आपका जो है वो बिल्कुल इवन आउट होना चाहिए। इसको हम नेक पर भी लगाएँगे। और पहले हम यहाँ पर इसको सेट कर लेंगे जिससे कि हमारा फाउंडेशन और ये जो अभी तक हमने बेस बनाया है, ये बिल्कुल भी इधर से उधर ना आ जाए। तो ये मैंने सेटिंग स्प्रे लिया है और आइज़ को बचाकर बाकी फेस पर हम इसको लगा देंगे इस तरह से। तो अच्छे से हमारा जो बेस है वो सेट होगा। और यहाँ पर अब हमने कॉन्टूरिंग की है और मैंने स्लीक का कॉन्टूरिंग पैलेट यहाँ पर यूज़ किया है। तो मैं इसको पहले लगा दे रही हूँ ब्रश की हेल्प से और उसके बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे। तो इसको लगाकर और यहाँ पर इस तरह से मैंने ये ब्रश जो है ये रियल टेक्निक्स का लिया है इसको ब्लेंड करने के लिए और इस तरह से हम इसको ब्लेंड कर लेंगे। दोबारा मैंने ये कंसीलर लिया है और इसको मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ हाईलाइट करने के लिए। तो इसको हम फोरहेड पे, चिन पे, नोज़ के ब्रिज पे, अंडर आइज़ हम यहाँ पर लगा देंगे और ब्लेंड कर देंगे अब इसको यहाँ पर हम। तो ये सारा अच्छे से हम इसको ब्लेंड कर देंगे। और ये लूज़ पाउडर अब यहाँ पर मैंने लिया है तो इसको हम लगा देंगे। स्पेशली जहाँ पे भी हमने ये लगाया है अपना हाइलाइटर, वहाँ पर हम इसको लगाएंगे। और बाकी फेस के लिए मैंने लिया है ये बेनिफिट का कॉम्पैक्ट, तो इसको मैं बाकी फेस पे लगा दे रही हूँ, जिससे कि हमारा जो भी हमने कॉन्टूरिंग की है अच्छे से सारा कुछ सेट हो जाए। और इसके बाद ये अंडर आइज जो मैंने लगाया था पाउडर, इसको मैंने निकाल दिया है। और यहाँ पे हल्का सा कॉन्टूरिंग मैंने फिर से किया है। ये मैंने ब्रॉन्ज़र यूज़ किया है यहाँ पर हुला का। और ब्लश पैलेट के लिए मैंने ये एल्फ का लिया है, तो ये हम यहाँ पर लगाएंगे। जो इसमें पिंक और ये जो दोनों पिंक वाले शेड थे वो मैंने लिए हैं, क्योंकि साड़ी जो है वो पिंक कलर की है, तो मैंने उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर ये पिंक कलर का ही मैंने यूज़ किया है। और ये लिया है मैंने हाइलाइटर, और ये बेका का हाइलाइटर है, बहुत ही अच्छा हाइलाइटर है, तो इसको मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। और हल्का सा हम इसको फोरहेड पे लगाएंगे, हल्का सा चिन पर लगाएंगे और बाकी नोज़ पर और क्यूपिड बो पे हम इसको लगा देंगे।
और अब इसके बाद में मैंने मस्कारा लिया है और ये बेनिफिट का मस्कारा है और ये वाटरप्रूफ मस्कारा है, तो यहाँ पर हम लगा देंगे इसको। और मैंने अभी ये शेड लिया है, ये हुडा ब्यूटी का ही पैलेट है, तो ये वाला शेड लिया है मैंने और इसको हम यूज़ करेंगे। तो ये पेंसिल ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पर ये वाला शेड लगा रही हूँ। और इसको लगाने के बाद हल्का सा ब्लैक कलर मैंने लिया है और ये फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं इसको लगा रही हूँ यहाँ पर। और लाइट गोल्डन शेड मैं हुडा ब्यूटी वाले पैलेट में से ही मैंने लगाया है इनर कॉर्नर में। और उसके बाद मैंने ये लिक्विड ग्लिटर यहाँ पे लगा दिया है। और ये मैंने यूज़ की हैं लैशेज़ जो कि प्राइमार्क की हैं, इनका नाम है दुबई। तो ये लैशेज़ हम यहाँ पे लगा देंगे। और इसके ऊपर ये मैंने लाइनर लगा दिया है, जिससे कि जो भी कुछ ये वाइट कलर का जो रह जाता है कई बार लैशेज़ पर लैश ग्लू, तो वो बिल्कुल भी नहीं दिखे, एकदम नीट क्लीन सा लगे, तो इसलिए मैंने उसको उसके ऊपर लगाया था। लिपस्टिक मैंने ये दोनों यूज़ की हैं, तो ये हम लगा देंगे। पहले मैंने लिप लाइनर लगाया है, पूरे लिप्स हम फिल कर देंगे उससे, तो हमारी लिपस्टिक काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगी। और उसके बाद वो दोनों शेड्स को मिक्स करके मैंने यहाँ पर लगाया है, क्योंकि साड़ी जो है वो ब्राइट पिंक कलर की है, तो यहाँ मैंने इसको लगा दिया है। और बस ये लुक ख़त्म हो गया है। तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो, और मुझको आप इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। So thank you very much for watching, bye.